नमस्कार दोस्तों, YouTube channel ICT academy में आप लोग का स्वागत है। आज फिर से हम आप लोग के लिए एक नया वीडियो लेके आया हूं। इस वीडियो में बात करेंगे DigiLocker के बारे में। जी हाँ फ्रेंड्स, की DigiLocker Kya Hai, DigiLocker का यूज हम लोग कैसे करते हैं, DigiLocker में कैसे साइन अप करेंगे, कैसे रजिस्ट्रेशन करेंगे और DigiLocker से कैसे कोई भी सर्टिफिकेट को, गवर्नमेंटल सर्टिफिकेट को हम लोग डाउनलोड करेंगे, जैसे Aadhaar card, PAN card, Covid vaccine certificate, driving licence, ten twelve का सर्टिफिकेट, सब कुछ आप लोग DigiLocker से डाउनलोड कर सकते हो। उसका भी स्टेप बताऊंगा। साथ ही साथ अभी नेशनल स्कॉलरशिप पोर्टल में भी एक नया ऑप्शन दिया गया Link DigiLocker का। तो पिछला वीडियो हम बनाए, जस्ट तुरंत एक वीडियो बनाए, उसमें बहुत सारे स्टूडेंट कमेंट करे, जो भी देख रहे हो वो भी कमेंट करे कि सर ये DigiLocker होता क्या है, DigiLocker के बारे में बताइए और DigiLocker में हम लोग कैसे लिंक करेंगे, तो वो वीडियो में बता दिए हैं। लेकिन स्टूडेंट का कहना है कि DigiLocker Kya Hai, उसका यूज कैसे करते हैं और हम लोग को nsp scholarship को DigiLocker में लिंक करना चाहिए कि नहीं चाहिए। तो आज इस वीडियो में हम आप लोगों को कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ DigiLocker के बारे में कि कैसे गवर्नमेंट का DigiLocker में आप साइन अप करेंगे, कैसे यहाँ पर कोई भी चीज़ को लिंक करेंगे और कोई भी अगर आपके पास गवर्नमेंटल सर्टिफिकेट है तो उसको आप लोग DigiLocker से कैसे डाउनलोड करेंगे। तो चलिए स्टूडेंट वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगेगा तो लाइक कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ ग्रुप में जरूर शेयर कीजिएगा, चैनल पर नहीं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा नया नया अपडेट हमेशा पाने के लिए। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को DigiLocker के बारे में कंप्लीट इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि DigiLocker Kya Hai और कैसे साइन अप करना है। तो देख सकते हैं DigiLocker गवर्नमेंट का एक लॉकर है, मतलब डिजिटल लॉकर इसको बोलता है, शॉर्ट में DigiLocker. जैसे कि लोगो देख सकते हैं, एक लॉकर है जिसके अंदर आप सर्टिफिकेट वगैरह यहाँ पर अपलोड करके रख सकते हैं, जो कि गवर्नमेंट आपको एक जीबी यहाँ पर देता है डाटा, एक जीबी आपको स्पेस देता है, मतलब एक जीबी स्पेस देता है। डिजिटल लॉकर इसका नाम है, डिजिटल देख सकते हैं DigiLocker ड्राइव, जो एकदम प्योर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है। ये आपका आधार के साथ लिंक है, मतलब जैसे गूगल ड्राइव होता है उसी प्रकार ये गवर्नमेंट का ड्राइव है, DigiLocker drive, digital locker है, ठीक है, डिजिटल लॉकर है। तो अभी कैसे साइन अप करना है, कैसे डॉक्यूमेंट को आप अपलोड भी कर सकते हैं। साथ ही साथ जो गवर्नमेंटल इशूज डॉक्यूमेंट है, जैसे जो गवर्नमेंट आपको इशू करते हैं जो डॉक्यूमेंट, उसको भी आप DigiLocker में डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट तो कर ही सकते हैं, Aadhaar card, driving licence, PAN card या फिर और, और भी टेन ट्वेल्व का सर्टिफिकेट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो कैसे करना वो लोग आप वो सब आप लोग देख लीजिए, ठीक है। उसके बाद बात करूंगा कि एनएसपी में जो नया लिंक दिया गया है, Link DigiLocker, ये करना चाहिए कि नहीं चाहिए। तभी हम अपना जो है DigiLocker को लॉग आउट कर देते हैं। मेरा देख सकते हैं साइन अप किया हुआ, इसको हम लॉग आउट कर दिए हैं। आप लोग सबसे पहले गूगल पे लिखेंगे DigiLocker, देख सकते हैं इस प्रकार लिखना है DigiLocker. जैसे आप लिखेंगे DigiLocker तो फर्स्ट में ही आएगा। इसका एक ऐप भी है जो ऑफिशियली गवर्नमेंट का ऐप, भारत सरकार का द्वारा बनाया गया, सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐप है। प्ले स्टोर में लिखेंगे DigiLocker, और आ जाएगा ये ऐप। फिर देख सकते हो लोगो आप इंस्टॉल करके यूज कर सकते हैं। पहले देख लीजिए कैसे इसको साइन अप करना है। तो जैसे आप DigiLocker में क्लिक करेंगे तो आपके सामने जो है इस तरह इंटरफेस ओपन हो जाएगा। देख सकते हैं भारत सरकार का लोगो भी है और सीबीएसई का सर्टिफिकेट, सीटेट वगैरह जो पास करते हैं, सीटेट का सर्टिफिकेट भी आप लोग को DigiLocker में मिल जाता है। अगर आप सीटेट वगैरह पास करते हैं तो DigiLocker में मिलता है। सीबीएसई का सर्टिफिकेट भी DigiLocker में अभी जारी करने लगा है। तो देख सकते हैं यहाँ पर ऑप्शन भी है, जैसे होम पेज आप लोग DigiLocker का आएंगे तो यहाँ पर होम पेज में जो है यहाँ पर आप लोग देख देखिए बहुत सारे यहाँ पर जो स्लाइडिंग होगा, देख सीबीएसई 2022 ten and twelve marksheet available now, ठीक है, DigiLocker से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आप लोग को साइन अप में क्लिक करना है, अपना फुल नाम यहाँ पर लिखना है, जैसा आधार में है, आधार से ही ये लिंक रहता था, आधार में जैसा नाम वैसा लिखेंगे। आप अपना डेट ऑफ बर्थ को यहाँ पर सेलेक्ट करेंगे, डेट ऑफ बर्थ, फिर जेंडर आप जो भी हो जेंडर को सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आप लोग यहाँ पर जेंडर सेलेक्ट करने के बाद मोबाइल नंबर लिखेंगे, आधार में जो नंबर रजिस्टर्ड है। फिर सिक्स डिजिट का एक पिन बना लेंगे लॉगिन करने के टाइम। फिर आप अपना ईमेल आईडी लिखेंगे, आधार नंबर फिल करेंगे यहाँ पर। उसके बाद आप सबमिट बटन पे क्लिक करेंगे, मोबाइल पे ओटीपी आएगा, आपका इस पर साइन अप हो जाएगा। मेरा साइन अप किया हुआ है, अभी हम साइन इन बटन पे क्लिक करते हैं। साइन इन करने के लिए आपसे क्या क्या मांगा जाएगा, आधार नंबर या फिर मोबाइल नंबर, या फिर आप यूज़र नेम अगर बनाएंगे तो यूज़र नेम भी आप दे के लॉगिन कर सकते हैं। यूज़र नेम का ऑप्शन भी जो साइन अप करते टाइम आता है। तभी हम मेरा साइन अप किया हुआ है तो आप मोबाइल नंबर फिल कर दिया, जो सिक्स डिजिट का हम पिन बनाए उसको लिख देते हैं। फॉरगेट अगर करना चाहते हैं तो फॉरगेट भी पिन कर सकते हैं। तो हम जो सिक्स डिजिट का पिन बनाए उसको टाइप करके हम यहाँ पर साइन इन करते हैं। तो देख सकते हैं अभी मेरा मोबाइल पे ओटीपी आएगा, जो आधार रजिस्टर्ड मोबाइल है उसमें ओटीपी आएगा। देख सकते हैं मेरा मोबाइल पे ओटीपी आ गया। अभी हम ओटीपी फिल करके सबमिट बटन पे क्लिक करते हैं। सबमिट बटन पे जैसे क्लिक करेंगे तो मेरा ये DigiLocker जो है साइन अप हो गया, मतलब DigiLocker पे हम लॉगिन कर गए हैं। लॉगिन करने के बाद आपका फर्स्ट में आधार का ऑप्शन आ रहा है, देख सकते हैं, क्योंकि हम आधार वेरीफाई कर दिए, आधार के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पे ही ओटीपी आता है। उसके बाद आधार पे क्लिक करेंगे तो मेरा यहाँ पर आधार शो होने लगेगा। देख सकते हैं मेरा फोटो शो हो रहा है, मेरा नाम, डेट ऑफ बर्थ, आधार में जो भी रजिस्टर्ड है, फादर्स नेम सब आ गया, क्योंकि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है और आधार के साथ ये लिंक रहता है तो आधार का डिटेल से फिच कर देते हैं। और आधार कार्ड के साथ आपका जो भी सर्टिफिकेट लिंक रहता है वो सारा सर्टिफिकेट आप यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं, सभी गवर्नमेंटल इशू सर्टिफिकेट, ठीक है। अभी देख सकते हैं यहाँ पर आप लोग इशू डॉक्यूमेंट, आप इशू डॉक्यूमेंट भी यहाँ पर फाइंड कर सकते हैं। तो अभी मेरे पास आधार है, सर्च डॉक्यूमेंट यहाँ से आप सर्च कर सकते हैं डॉक्यूमेंट। जैसे हमको पैन कार्ड सर्च करना, मेरा पैन कार्ड अगर खो गया है तो यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। देख सकते हैं पैन वेरिफिकेशन रिकॉर्ड है। इस अभी स्कॉलरशिप का बारी है, स्कॉलरशिप नेशनल स्कॉलरशिप भी DigiLocker के साथ लिंक हो रहा है। तो आप लोग DigiLocker में अगर सर्च करेंगे नेशनल स्कॉलरशिप और वहाँ डाटा फिच करेंगे तो आपका भी स्टेटस दिखेगा, नेशनल स्कॉलरशिप में कितना पेमेंट मिला, नेशनल स्कॉलरशिप अप्रूव हुआ नहीं, वो उसके लिए नेशनल स्कॉलरशिप में अभी DigiLocker के साथ लिंक करने का ऑप्शन दिया है। तो एक कंपलसरी नहीं है, आपको करना है आप कर सकते हैं। लिंक इस प्रकार आएगा, आधार नंबर फिल करेंगे, नेक्स्ट करेंगे और अलाउ का ऑप्शन आएगा, आपका DigiLocker के साथ नेशनल स्कॉलरशिप अलाउ हो जाएगा, एक दूसरे के साथ लिंकअप हो जाएगा।
लेकिन अगर आपको लिंक नहीं करना तो आप नहीं भी कर सकते, ये कंपलसरी अभी नहीं है, अभी कंपलसरी नहीं है, हो सकता है अगले साल उसके अगले साल में कंपलसरी कर दे, लेकिन जस्ट अभी जो है ये कंपलसरी नहीं है। Link DigiLocker पर आप क्लिक करेंगे तो आधार नंबर फिल करेंगे, फिर अलाउ का ऑप्शन देंगे तो DigiLocker के साथ आपका नेशनल स्कॉलरशिप लिंक हो जाएगा। कंपलसरी नहीं है, आपको करना कीजिए, नहीं करना नहीं कीजिए। तो DigiLocker यही होता है कि गवर्नमेंट का एक डिजिटल लॉकर है जिसके अंदर आप अपने सभी डॉक्यूमेंट को यहाँ पर अपलोड करके रख सकते हैं। जैसे ड्राइव का ऑप्शन है तो आपको टेंथ का सर्टिफिकेट को अगर अपलोड करके रखना है तो यहाँ पर आप अपलोड फाइल में क्लिक करेंगे और अपना टेंथ का सर्टिफिकेट को इस प्रकार ले लेंगे। जैसे ये रहा मान के चलिए मेरा टेंथ का सर्टिफिकेट, तो हम टेंथ का सर्टिफिकेट को ले लिए और इसको अपलोड करेंगे तो ये अपलोडिंग में चल जाएगा। देख सकते हो अपलोडिंग सक्सेसफुली हो गया। और इसको आप कहीं भी, जैसे आप कहीं दूसरे जगह चल गए, अभी आपके आप सर्टिफिकेट लेके नहीं गए हैं तो आप डिजी DigiLocker को लॉगिन करके अपने मोबाइल से या फिर कहीं से DigiLocker को लॉगिन करके आप डॉक्यूमेंट को यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो DigiLocker यही है कि गवर्नमेंट के थ्रू आपको एक जीबी का डाटा दे देता है डिजिटल लॉकर में ड्राइव में रखने के लिए, जैसे गूगल ड्राइव होता है उसी प्रकार ये गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के द्वारा दिया जाने वाला गवर्नमेंटल ड्राइव है, जहाँ पर सभी डाटा आपका सिक्योर रहेगा और आप यहाँ पर अपलोड करके भी रख सकते हैं। ठीक है, उसको नहीं चाहिए तो आप यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं। उसके बाद आपका इस तरह DigiLocker में आप लोग जो है अपना डॉक्यूमेंट को रख सकते हैं। जितना भी सर्टिफिकेट गवर्नमेंटल इशू सर्टिफिकेट उसको सर्च भी कर सकते हैं, जैसे कोविड वैक्सीन सर्टिफिकेट को भी डाउनलोड कर सकते हैं। और यहाँ पर आप लोग का जो आभा मतलब कि आयुष्मान भारत का जो कार्ड है उसको भी आप लोग यहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। यही है गवर्नमेंटल DigiLocker, आप लोग यूज करना चाहें तो यूज कर सकते हैं। प्योर गवर्नमेंट है, सेंट्रल गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का है।